श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए 26 जून को रविवार के दिन प्रदोष है और आपको बहुत ही छोटा सा उपाय करना है। यदि आपके जीवन में अंधकार है, यानी कि आप कोई भी कार्य करते हैं तो आपको उसमें आलस आता है या आप वो काम कर ही नहीं पाते हैं, जीवन में तेज की वृद्धि के लिए, जीवन में दसों दिशाओं में आपको उन्नति प्राप्त हो, जीवन में आप जो भी कार्य करें उसमें आपको सफलता प्राप्त हो, आपके शरीर से सारे रोगों का क्षय हो, इसीलिए ये उपाय आपको जरूर करना चाहिए। केवल गेहूं के 7 दाने से या तो गुड़ के एक टुकड़े से आपको ये उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। देखिए, रविवार का दिन भगवान सूर्य नारायण को समर्पित होता है, लेकिन प्रदोष की जो तिथि है वो भगवान शिव को समर्पित होती है। इसीलिए जीवन से दुर्भाग्य को दूर करने के लिए, मन की अशांति को दूर करने के लिए, जीवन में तेज की वृद्धि के लिए आपको ये उपाय करना है। देखिए क्या करना है, आज के दिन जब भी आप स्नान करें तो हो सके तो लाल कुमकुम डाल करके आपको स्नान करना चाहिए, जिससे आपका जो मन जो अशांत है, जो आपका मन सुस्त है, तो वो भी उजागर हो जाएगा। तो केवल एक चुटकी कुमकुम डाल करके स्नान करें और हो सके तो आज के दिन लाल रंग के कपड़े पहनें। अब आपको क्या करना है, आपके घर के मंदिर में आ जाएं और वहां पर आपको एक तांबे के पात्र के अंदर जल भरना है। अब आप 7 दाने गेहूं के या तो गुड़ या तो दोनों चीज़ भी आप ले सकते हैं, ठीक है। 7 दाने जब गेहूं के आप जल के पात्र के अंदर डालेंगे तब आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए एक एक दाना उस पात्र के अंदर डाल देना है। थोड़ा सा गुड़ भी आप श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए डाल दें। अगर आपके पास लाल मसूर की दाल हो, कुमकुम हो, लाल चंदन हो या गुड़हल का लाल पुष्प हो तो वो भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। लेकिन गेहूं या गुड़ तो आपको अवश्य ही डालना है, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, इस जल के पात्र को उठाएंगे और आपको सूर्य देव को अर्घ्य देना है। ध्यान रखें, विशेष तिथि पर अगर आप सूर्य देव को अर्घ्य देते हैं तो आपके जीवन में आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपको सफलता मिलती ही है। तो भगवान सूर्य का तेज विशेष तिथियों पर हमारे जीवन में आता है। ध्यान रखें, आपको क्या करना है, तांबे के पात्र को लेकर के खड़े हो जाना है, सूर्य देव के 12 मंत्रों का जाप करना है। देखिए 12 मंत्र हैं, ओम मित्राय नमः, ओम रवये नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम भानवे नमः, ओम खगाय नमः, ओम पुष्णे नमः, ओम हिरण्यगर्भाय नमः, ओम मारीचाय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम सावित्रे नमः, ओम आर्काय नमः, ओम भास्कराय नमः। इन 12 मंत्रों का जाप करने के बाद अब आपको सूर्यदेव को प्रणाम करना है और आपके मस्तक से तांबे के पात्र को ऊपर उठाना है और आपको सूर्यदेव को अर्घ्य देना है। सूर्यदेव को अर्घ्य देते समय आप ओम सूर्याय नमः का भी जाप कर सकते हैं या तो आप सूर्यदेव के मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। एहि सूर्य सहस्त्रांशो तेजो राशि जगतपते अनुकंपयम माम भक्तय ग्रहणार्ध्यम दिवाकर। इस मंत्र का भी जाप करते हुए कम से कम 3 बार इस श्लोक का जाप करते हुए आपको सूर्यदेव को अर्घ्य देना है। यदि मंत्र नहीं आता है तो ओम सूर्याय नमः का भी आप जाप कर सकते हैं। ध्यान रखें, केवल गेहूं के आपको 7 दाने ही उस पात्र के अंदर डालना है, न 7 से कम न 7 से ज़्यादा। अब आपको क्या करना है, 7 बार यानी कि 7 टाइम्स आपको सूर्यदेव को परिक्रमा देनी है। जहां पर आप खड़े हैं वहीं पर से आपको सीधा घूमना है। ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः, इस मंत्र का जाप करते हुए आपको 7 बार परिक्रमा करनी है। ध्यान रखें, आपने ये जो जल के अंदर गेहूं के दाने भगवान शिव के मंत्र से डाले हैं, इससे भगवान सूर्य अति प्रसन्न होते हैं और आपके जीवन के अंधकार को दूर करते हैं। यदि आपको रोग हो तो भी ये उपाय करें, यदि आपको किसी भी कार्य में सफलता नहीं मिल रही हो तो भी आपको ये उपाय करना चाहिए। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।